नमस्कार दोस्तों, मैं रवि आपका स्वागत करता हूं अपने YouTube channel iconic India में। और दोस्तों आज की इस वीडियो में रिपब्लिक इंडिया के कुछ ऐसे सिक्कों की जानकारी देने वाला हूं जिन सिक्कों के नाम पर मार्केट में काफ़ी ज़्यादा फ्रॉड और धोखेबाजी चल रही है। कौन-कौन से वो सिक्के हैं जिन सिक्कों में बहुत सारे डुप्लीकेट सिक्के देखने को मिल रहे हैं। तो अगर आप भी एक सीरियस कॉइन कलेक्टर हैं तो इस वीडियो को पूरे ध्यान से देखिए, अच्छे से समझिए इस वीडियो को। कहीं ऐसा ना हो कि आपके पास जो सिक्के हैं जो आपने खरीदे, ये सोचकर के सिक्के तो ओरिजिनल सिक्के हैं और आपने ध्यान भी ना दिया हो कि ओरिजिनल है डुप्लीकेट है, लेकिन आज की वीडियो के बाद आपको ध्यान देना ज़रूर चाहिए। अगर वो सिक्के, अगर आप सिक्कों के अच्छे जानकार नहीं हैं और अगर आपने किसी दूसरे व्यक्ति पर भरोसा करके ऐसे ही खरीद लिए हैं, किसी एग्जीबिशन के बाहर खरीद लिए हैं, किसी अनजान व्यक्ति से खरीद लिए हैं, तो एक बार उन सिक्कों को ज़रा खुद भी बारीकी से चेक कीजिए या किसी कॉइन एक्सपर्ट से भी चेक कराइए। ऐसा ना हो कि आप जिस सिक्के को अपनी एल्बम में इतने संभाल कर रखे हैं, ये सोचकर कि फ्यूचर में इसकी कीमत बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी, हो सकता है वो सिक्का डुप्लीकेट भी हो। क्योंकि रिपब्लिक इंडिया के ज़्यादातर सिक्कों में जितने भी ज़्यादातर रेयर सिक्के हैं उनमें डुप्लीकेट मार्केट में काफ़ी ज़्यादा बढ़ गए हैं। तो आज की ये जो वीडियो है दोस्तों, ये एक अवेयरनेस वीडियो भी है ताकि आपको भी पता चल सके क्या CoinCollection के काम में भी नकली और जालसाज लोग काफ़ी ज़्यादा घुस चुके हैं और ये लगा रहे हैं बड़ी मात्रा में लोगों को चूना। कौन-कौन से सिक्के हैं जिनमें बहुत ज़्यादा डुप्लीकेट सिक्के देखने को मिल रहे हैं आज, आज के समय में, क्योंकि इन सिक्कों का रेट अभी जल्दी में बढ़ा है। तो जल्दी में सिक्के का रेट बढ़ा है तो डिमांड भी ज़्यादा है, सिक्के रेयर कैटेगरी के हैं तो डुप्लीकेट भी इसी में सबसे ज़्यादा बनाए जा रहे हैं। तो आप थोड़ा सावधान हो जाइए। अगर आप ऐसे ही किसी राह चलते या किसी अनजान व्यक्ति से सिक्के खरीद लेते हैं, किसी कोइन एग्जीबिशन के बाहर सिक्के खरीद लेते हैं और वो देकर आपको निकल जाते हैं। आज की इस वीडियो में कुछ कॉइन एग्जीबिशन का एक्सपीरियंस भी शेयर करूंगा आपके साथ। क्या कॉइन एग्जीबिशन के बाहर क्या-क्या हो जाता है। राह चलते लोगों से आप सिक्के खरीद लेते हैं लालच में आकर और वो अपना आपको सिक्का देकर वो निकल जाता है। फिर आप ढूंढते फिरते हो उस व्यक्ति को, कहाँ गया वो, वो तो गया आपसे पैसे लेकर, फिर नकली सिक्का देकर। तो इस चीज़ से थोड़ा सावधान रहना है। दोस्तों मैंने एक पूरी लिस्ट बनाई है आज की इस वीडियो में, और ये लिस्ट मैंने ऐसे सिक्कों की बनाई है जिनके रेट अभी दो तीन साल के अंदर काफ़ी तेज़ी से बढ़े और इसी में सबसे ज़्यादा डुप्लीकेट सिक्के देखने को मिल रहे हैं। सबसे पहले दोस्तों हम शुरुआत करते हैं कॉपर निकल के 6 ग्राम वजन के सिक्के से, 1988 वन रुपी नोएडा।
दोस्तों, 1988 वन रुपी नोएडा में काफ़ी ज़्यादा डुप्लीकेट सिक्के देखने को मिल रहे हैं, जिनको हम मैनमेड या टूल्ड कॉइन बोलते हैं। मिंट मार्क के साथ छेड़छाड़ की जाती है। तो मैं तो आपसे हमेशा ही यही बोलता हूँ, क्या कोई भी सिक्का आप खरीद रहे हैं, ऐसी आंख बंद कर किसी पर भरोसा करके ना खरीदे। सिक्कों पर थोड़ी स्टडी कर ले, सिक्के में क्या-क्या देखना होता है, असली नकली क्या देखना होता है, मिंट मार्क प्रॉपरली किस तरह से चेक करना होता है, अशोक स्तंभ लाइन वैरायटी के तरफ से क्या देखना होता है, ये सारी चीज़ें देखनी होती है। क्योंकि नकली काम करने वाले मिंट मार्क तो बना देंगे 1988 के नीचे, लेकिन लाइन वैरायटी भी देखनी जरूरी होती है। क्यों बॉम्बे मिंट से लाइन वैरायटी कैसी आती है, कोलकाता से कैसी आती है, ये सारी चीज़ें समझनी होगी। 1988 वन रुपी में बहुत सारे लोगों के पास मैंने मैन मेड और टूल्ड कॉइन देखे और वो यूएनसी बोलकर उनको बेचे गए और उनको चूना लगा। जब वो कॉइन वो बेचने के लिए गए किसी कॉइन एग्जीबिशन में या किसी कॉइन डीलर के पास, तो उन्होंने बताया तो नकली सिक्का है। अब वो वापस किसको करे, वो तो राह चलते किसी व्यक्ति से खरीद लिया उन्होंने, किसी कॉइन एग्जीबिशन के बाहर या किसी ऐसी अनजान व्यक्ति से या किसी ऑनलाइन प्लेटफॉर्म से ऐसी खरीद लिए। तो सावधान रहने की ज़रूरत है। आपकी ये जो कमाई है ये बहुत खून पसीने और मेहनत की कमाई है, इसको बड़ा सोच समझ कर खर्च करना है आपको। और CoinCollection में जो भी पैसे से जुड़ा काम होता है उसमें जालसाज और फ्रॉड लोग ज़्यादा होते हैं। तो 1988 वन रुपी नोएडा, इसमें डुप्लीकेट टूल सिक्के काफ़ी ज़्यादा आ रहे हैं, तो बड़ा सावधानी पूर्वक इन सिक्कों को खरीदे। इसके बाद सबसे ज़्यादा नकली काम जो हो रहा है वो हो रहा है 6 ग्राम वजन के ही कॉपर निकल के स्मॉल जो कॉइन आते हैं 1991 नोएडा मिंट के, इस सिक्के में एक बहुत बड़ा फ्रॉड चल रहा है। इसमें टूल्ड कॉइन सबसे ज़्यादा आ रहे हैं, मिंट मार्क में छेड़छाड़ की जा रही है। हालांकि जो ओरिजिनल सिक्का है 1991 नोएडा मिंट का, उसमें बिल्कुल perfect round dot mint mark देखने को मिलेगा, उभरा हुआ एकदम शार्प, और उसमें फुल सिक्योरिटी एज होगी। और लाइन वैरायटी, लाइन की तरफ से भी आपको स्टडी करनी पड़ेगी क्या 91 नोएडा जो है उसमें लाइन किस तरह का दिखता है और बाकी मिंट के सिक्कों में लाइन किस तरह का दिखता है। तो ये पूरा स्टडी का खेल है। सारी चीज़ें मैं नहीं बता पाऊंगा आपको, एक ही वीडियो में इतने सारे सिक्कों की जानकारी कैसे दे सकता हूं मैं आपको। क्या लाइन वैरायटी ये देख लीजिए, ये देख लीजिए, सिर्फ आपको एक जानकारी दी जा सकती है। और वैसे भी मैंने जो भी सिक्के बता रहा हूँ, मैंने ऑलरेडी इन सभी सिक्कों की वीडियो बनाई हुई है। तो अगर आपके पास कोई सिक्का है तो आप मेरे चैनल की जो वीडियो है उनसे कंपेयर कर सकते हैं, या किसी अच्छे कॉइन एक्सपर्ट, किसी अच्छे कॉइन डीलर से आप अपने सिक्के भी चेक करा सकते हैं। अगर आपने यूं ही किसी अनजान व्यक्ति से सिक्के खरीद लिए हैं और आप अपनी एल्बम में संभाल कर रखे हुए हैं, उसका ये सोचकर क्या फ्यूचर में जाकर इसका बहुत अच्छा लाभ मिलेगा। तो 1991 वन रुपी नोएडा में एक बहुत बड़ा फ्रॉड चल रहा है। सावधान सतर्क रहने की जरूरत है। कोई भी रेयर सिक्का आप खरीदे, अपने भरोसेमंद किसी जानकार से खरीदे, किसी भरोसेमंद जेन्युइन कॉइन डीलर से खरीदे।
राह चलते ऐसी पटरी से किसी भी सिक्के को खरीद लेंगे तो फिर लेने के देने पड़ जाएंगे। मैंने तो ऐसा भी देखा है कोइन एग्जीबिशन में कि स्टॉल पर से सिक्का लिया गया और वो नकली सिक्का था, फिर उसने वापस लेने से भी इनकार कर दिया। ये मैं अपने मित्र का आपको खुद का एक्सपीरियंस बता रहा हूँ जो मेरे मित्र के साथ हुआ। स्टॉल से लिया 1970 का सिक्का, वो सिक्का पूरा गड़बड़ सिक्का, नकली सिक्का। जब उसने उसी कोइन एग्जीबिशन में वो सिक्का चेक कराया तो स्टॉल वाले ने लेने से मना कर दिया कि मैं तो नहीं ले रहा हूँ सिक्का। फिर बहुत देर बाद संघर्ष करने के बाद वो सिक्का वापस हुआ तो तीन चार हजार रुपये कम दिए गए। ऐसा भी हो जाता है। बहुत सारे स्टॉल वालों को पता नहीं होता है कि हमारे पास जो सिक्के हैं ये गड़बड़ सिक्के हैं, वो भी अनजान में ऐसे बेच देते हैं, क्योंकि जरूरी नहीं है कि उनके काउंटर पे सिक्के रखे हैं तो उन्होंने बहुत अच्छे से स्टडी कर रखी है उन सिक्कों पर, क्या उसमें क्या क्या देखना होता है, लाइन वैरायटी क्या है, मिंट मार्क क्या देखना है, एज कैसी देखनी है। ऐसा जरूरी नहीं है। ये जरूरी नहीं है कि कोई सौ सिक्के बिछा के बैठा है अपने काउंटर पर तो उसने बहुत बारीकी से स्टडी कर रखी है उन सिक्कों पर। काफ़ी बार धोखे में ऐसा हो जाता है, कॉइन डीलर को भी नकली सिक्के लोग दे जाते हैं, जानकारी का अभाव में वो भी रख लेते हैं। लेकिन जो एक भरोसेमंद जेन्युइन कॉइन डीलर होता है वो सिक्के को आगे ट्रांसफर नहीं करता है। उसको जब पता चल जाता है कि सिक्का गड़बड़ है तो अपने तक रखता है, क्योंकि उसकी छवि और नाम खराब होगा फिर ऐसे। अगले सिक्के की बात करते हैं, कौन सा है अगले सिक्का जिसमें बहुत ज़्यादा गड़बड़ चल रही है। वो 1970 का सिक्का है, वन रुपी। इसमें टूल्ड मैनमेड कॉइन काफ़ी ज़्यादा आ रहे हैं। इस तरह की एक डाई आ रही है सिक्के में। क्या आप असली और नकली सिक्के में फ़र्क करना बहुत कठिनाई हो जाएगी आपको। मैं राजस्थान में एग्जीबिशन में गया था, वहाँ पर दो सिक्के 1970 के यूएनसी आए। मेरे एक दोस्त ने पेमेंट भी कर दी। मेरा एक दोस्त वहाँ स्टॉल लगाकर बैठा था, मेरा भी स्टॉल था वहाँ पर, उसने पेमेंट कर दी। पेमेंट करने के बाद जब वो सिक्के दिखाए गए तो पता चला ये तो बहुत गड़बड़ सिक्के हैं, ऐसी डाई का इस्तेमाल किया गया है। क्या कोई अनजान व्यक्ति ये जिसके सिक्कों पर स्टडी कम है वो तो आराम से ले लेगा इन सिक्कों को। जब सिक्कों को बारीकी से चेक किया गया, अध्ययन किया गया, पता चला ये तो डुप्लीकेट सिक्के हैं। वो सिक्के तुरंत वापस किए गए क्योंकि व्यक्ति वहीं खड़ा था और उससे पैसे वापस लिए गए। तो 1970 का वन रुपी जो आ रहा है ये काफ़ी ज़्यादा रेयर हो चुका है, अब तो ये एक्सट्रीमली रेयर की तरफ हो चुका है सिक्का। तो इसको आप खरीदे तो बहुत ही सावधानी पूर्वक खरीदे, भरोसेमंद व्यक्ति और जेन्युइन डीलर से ही खरीदे, ऐसे व्यक्ति से खरीदे। अगर सिक्के में कुछ गड़बड़ है तो आराम से आप उसको वापस करके अपना पैसा रिफंड ले सके। हालांकि जो कोई जेन्युइन डीलर होते हैं इस न्यूमिस्मेटिक फील्ड में वो कभी ऐसा नहीं करते हैं क्या अपनी छवि खराब नहीं करना चाहते हैं, लेकिन हर व्यक्ति एक जैसा नहीं होता है। कुछ व्यक्ति ऐसे भी होते हैं कि यार मुझे तो किसी ने नकली दे दिया, मैं भी आगे किसी को दे दूं। ऐसे भी हर प्रकार के लोग होते हैं हर फील्ड में।
अगला सिक्का कौन सा है दोस्तों, वो है उन्नीस सौ बयासी का वन रुपी, जो छोटे वाले स्मॉल वन रुपी आते हैं छः ग्राम वजन के, उन्नीस सौ बयासी बॉम्बे मिंट। इस सिक्के में बहुत ज़्यादा टूल्ड कॉइन आ रहे हैं, पिछले पाँच दस साल से टूल्ड कॉइन इसमें देखने को मिल रहे थे, लेकिन अब ज़्यादा देखने को मिल रहे हैं, क्योंकि जैसे जैसे इंडस्ट्री बढ़ रही है, कॉइन कलेक्टर बढ़ रहे हैं, सिक्कों की डिमांड बढ़ रही है, रेयर सिक्कों की डिमांड, तो डुप्लीकेट सिक्के भी ज़्यादा मात्रा में बनाए जा रहे हैं और बहुत बारीकी से बनाए जा रहे हैं पहले के समय की तुलना में। पहले के सिक्कों को फिर भी आप आराम, आराम से आइडेंटिफाई कर सकते थे कि असली नकली में फ़र्क क्या है। अब जिस प्रकार के सिक्के बनाए जा रहे हैं उनमें बहुत ज़्यादा स्टडी की ज़रूरत है असली और नकली को पकड़ने में। तो उन्नीस सौ बयासी वन रुपी स्मॉल कॉइन, अगर आपने ऐसे ही किसी चलते फिरते पटरी से या किसी कॉइन एग्जीबिशन के बाहर खरीद लिया है, आप वो सिक्का किसी भरोसेमंद डीलर, किसी कॉइन एक्सपर्ट को ज़रूर चेक कराएं, क्योंकि आप तो इस उम्मीद में अपनी एल्बम में लगा के रखे हो क्या पाँच दस साल बाद तो इसकी कीमत एक लाख रुपए चली जाएगी। तो थोड़ा ऐसे ही किसी खरीद लिया तो एक बार अपने सिक्कों पर और स्टडी कर लें, चेक करा लें इससे। One rupee international youth year Hyderabad mint, इस सिक्के में सबसे ज़्यादा टूल्ड कॉइन आ रहे हैं। जो मिंट मार्क है हैदराबाद मिंट, वो मैन मेड बनाया गया है मिंट मार्क। कुछ सिक्कों में तो आराम से पकड़ा जा सकता है, वो दिख जाएगा हाँ ये बनाया हुआ है। कुछ सिक्कों में बड़ा शार्प मिंट मार्क बनाया हुआ है। तो उन्नीस सौ पिचासी का स्क्रीन पर सिक्का देख ले आप, ये एक्सट्रीमली रेयर सिक्का होता है हैदराबाद मिंट का। इसमें मैन मेड टूल्ड कॉइन काफ़ी ज़्यादा आ रहे हैं। किसी सिक्के के लिए आप तीस चालीस पचास हज़ार एक लाख रुपए खर्च कर रहे हैं ना, तो उस सिक्के पर थोड़ी स्टडी भी कर ले और वह सिक्का किसी ऐसे व्यक्ति से खरीदे जो सिक्के की पूरी गारंटी ले, किसी ऑक्शन हाउस से खरीदे, किसी भरोसेमंद डीलर से खरीदे, जहां पर यह संभावना खत्म हो जाती है कि आपको कुछ वो गड़बड़ या नकली चीज़ देंगे। तो स्क्रीन पर जो सिक्का आप देख रहे हैं one rupee international youth year, इसमें हैदराबाद मिंट एक्सट्रीमली रेयर है और इसमें डुप्लीकेट सिक्के काफ़ी ज़्यादा आ रहे हैं, तो आपको सावधान रहने की ज़रूरत है। आज की वीडियो एक अवेयरनेस वीडियो है। जो लोग ये सिक्के ऐसे ही किससे खरीद के रख ली है, दो दो चार चार इस तरह के जो सिक्के होते हैं ना, international youth year, Deshbandhu Chittaranjan Das, ये चार चार पाँच पाँच हज़ार में ऑफर होंगे आपको। तो आपको सतर्क हो जाने की ज़रूरत है कि चार पाँच हज़ार में ऑफर हो रही हैं तो कुछ गड़बड़ भी हो सकती है। अगले सिक्के की बात करते हैं, वो टू रुपीज़ देशबंधु चितरंजन दास है। इसका मैं आपको एक अनुभव भी साझा करूंगा आज की इस वीडियो में। दिल्ली के कॉइन एग्जीबिशन में गया, मैं अपने मित्र के स्टॉल पर था। आप सभी जानते हैं, ये तो नॉर्मल सी बात है कि कोइन एग्जीबिशन के बाहर भी लोग सिक्के खरीदते बेचते हैं। तो मेरा एक मित्र मेरे पास आया कि रवि भाई ये 2 रुपये का सिक्का मिल रहा है देशबंधु चितरंजन दास का हैदराबाद मिंट का। मैंने देखा कि सिक्का तो ये गड़बड़ है, टूल्ड कॉइन है, बना बनाया सिक्का है, मिंट मार्क के साथ छेड़छाड़ की गई है। फिर मैंने अपने मित्र को भी चेक कराया था, वो भी सिक्कों को काफ़ी अच्छा जानकार है। उसने बोला ये तो पूरा गड़बड़ सिक्का है। हमने जब उससे रेट पूछा कि कितने में मिल रहा है, उसने बोला 5000 रुपये में। मैंने कहा मत लेना, सिक्का गड़बड़ है। वो बाहर गया, उसने सिक्का वापस कर दिया। शाम होते होते एक व्यक्ति दूसरा है, कह रवि भाई मैंने ऐसा सिक्का खरीदा है आज एक्सट्रीमली रेयर और बहुत कम दाम में, जिसको देखकर आप बड़े खुश हो जाओगे। मैंने कहा सिक्का दिखाओ। कह रहा ये सिक्का खरीदा है जी मैंने। कितने का खरीदा? ढाई हजार रुपये का। वही सिक्का जो कि एक मैनमेड डुप्लीको, डुप्लीकेट सिक्का था। जब देखा गया कि तो सिक्का पूरा गड़बड़ है। अब वो उस व्यक्ति को ढूंढ रहा था कि भाई सिक्का मैं वापस कर दूं, लेकिन फिर कोई कहाँ मिल रहा है। वो तो काम ही ये करते हैं कि सिक्का दो और निकल लो, क्योंकि उनको खुद पता है ना, अगर उनका सिक्का ओरिजिनल होता तो वो क्या चालीस पचास हजार रुपए से कम मांगते। उनको खुद पता है हमारे सिक्के की क्या कीमत है, नकली सिक्का है तो दो ढाई हजार रुपये में काम चल जाएगा। तो टू रुपीज़ देशबंधु चितरंजन दास का सिक्का खरीदे, बहुत सावधानी पूर्वक खरीदे। आप ऐसे ही किसी से ना ले ले, पटरी से राह चलते व्यक्ति से। 25 पैसे 1980 बॉम्बे मिंट, इस सिक्के में सबसे ज़्यादा गड़बड़ आ रही है क्योंकि एक्सट्रीमली रेयर कैटेगरी का सिक्का है। यूएनसी कंडीशन में सिक्के की कीमत 1 लाख प्लस के आसपास होती है। जब इतना कीमती सिक्का है तो सीधी सी बात है कि जालसाज और फ्रॉड करने वाले लोगों की नज़र भी सिक्के पे जाएगी। तो 25 पैसे 1980 बॉम्बे मिंट, इस सिक्के में भी सावधानी बरतने की ज़रूरत है। कोई भी 25 पैसे 50 पैसे, एक, क्योंकि न्यूमिस्मेटिक फील्ड ऐसी है, इसमें एक एक रुपए के सिक्के के लिए लाख रुपए दे दिए जाते हैं, 50 पैसे के सिक्के के लिए भी 30 40 50 हज़ार एक लाख रुपए दे दिए जाते हैं। क्यों? उन सिक्कों की दुर्लभता के कारण। वो सिक्के वेरी लो मिंटेज के हैं, वो मिलते नहीं हैं, हजारों लाखों चिल्लर में भी ढूंढ लोगे नहीं मिलेंगे। जो सिक्के मिंट की तरफ से बहुत कम बने हैं, तो जो संग्रह करता है, जो कलेक्टर है, जो रेयर श्रेणी के सिक्कों को कलेक्शन करते हैं, वो ऐसे सिक्कों को खरीदते हैं। मैं खुद रेयर सिक्के अपने कलेक्शन में ऐड करता हूँ। तो 25 पैसे 1980 बॉम्बे मिंट, सावधान रहने की जरूरत है। अगर आपने ऐसे ही इसे खरीद लिया है तो एक बार चेक करा ले जरूर, असली है नकली है। एक सिक्का और है 25 पैसे उन्नीस सौ तिरानवे गैंडे वाला हैदराबाद मिंट का। ये जो हैदराबाद मिंट का सिक्का आ रहा है गैंडे वाली चवन्नी, इसमें बहुत ज़्यादा डुप्लीकेट सिक्के आ रहे हैं। मिंट मार्क के साथ बहुत ज़्यादा छेड़छाड़ की जा रही है। तो मिंट मार्क पर, लाइन वैरायटी पर किस तरह का सिक्का दिखता है। अगर आप सिक्कों का कलेक्शन कर रहे हैं, जब आपको इस फील्ड में इंटरेस्ट है तो आप स्टडी क्यों नहीं करना चाहते हैं? सिक्कों पर आप स्टडी करो ना, असली नकली का तो पता लगाओ, बताने वालों की कमी नहीं है।
बहुत सारे ऐसे अच्छे व्यक्ति हैं, कॉइन डीलर हैं, जिनसे आप एक बात पूछोगे वो आपको चार जानकारी देने के लिए तैयार है। बहुत सारे ऐसे व्यक्तियों को जानता हूँ मैं। तो आप भी तो थोड़ी स्टडी करें ना। आप हमेशा क्या दूसरों के भरोसे सिक्के ले लेके अपनी एल्बम में जमा करते रहोगे? आप स्टडी कब करोगे फिर? आप कैसे भेद लगा पाओगे असली नकली में? तो आज की ये वीडियो एक अवेयरनेस वीडियो है कि आप सिक्के खरीद रहे हैं, कीमती सिक्के, तो आप थोड़ी स्टडी भी करें ताकि खरीदते वक्त आपको खुद भी ये पता रहे कि सिक्का 100% ओरिजिनल सिक्का है। दोस्तों आज की ये वीडियो, ये जानकारी कैसी लगी नीचे कमेंट करके बताना, और नीचे कमेंट करके ये भी बताना क्या आपके साथ भी कभी ऐसा कोई धोखा हुआ है, क्या आपने कोई असली सिक्का समझकर खरीद लिया और वो बाद में नकली निकला, और कौन सा सिक्का खरीदा, कितनी कीमत पर खरीदा। आप अपने एक्सपीरियंस, आप अपने अनुभव कमेंट सेक्शन के माध्यम से साझा कर सकते हैं। मैं जानने का इच्छुक हूँ क्या कितने लोगों के साथ ऐसी चीज़ें हुई है, क्या असली बोलकर उनको नकली सिक्का थमा दिया गया, बाद में उनको नुकसान हुआ, या किसी कोइन डीलर से या किसी कलेक्टर को चेक कराया तो पता चले तो नकली है। आप अपने सभी कमेंट में अनुभव साझा जरूर करना, मैं सभी के कमेंट रीड करूंगा और रिप्लाई करूंगा। आज की इस वीडियो को दोस्तों मैं ये खत्म करता हूँ। इस वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद।